कि अज़िए नमस्कार मेरा नाम डॉक्टर अमोल केड़कर है मैं एक साइक्याट्रिस्ट हूँ, साइकोलोजिस्ट हूँ, कॉंसिलर हूँ, विसन मुक्तित दुने हूँ, सेक्सोलोजिस्ट हूँ और विछले ढ़ाई साल से as a psychiatrist काम करता हूँ, मेरा passion है कि लोगों को मेरे lectures के दवारा aware कराओ, उनको मैं information दूँ, तकि जो psychiatry के patients है और ladies है उनको जानकार ही मिल सके, psychiatry के बीमारियों के बारे में, आज मैं आपको जो सबसे important बीमारी है, उसके बारे में बताने वाला हूँ, उ schizophrenia है ऐसी बीमारी है, जिसके काराण patient की cognition है, मतलब thinking power है, जो emotion है, जो behavior है, और thinking जो है, वो सब खराब हो जाता है, emotion, cognition, thinking, behavior, इसमें सब पर परिणाम पड़ता है, वो बीमारी का नाम है, schizophrenia, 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 बहुत ही common बीमारी है, और लगबग 1% population को ये पूरी दुनिया में होती है, मतलब लगबग पूरी इंडिया में 1% population को ये बीमारी है, schizophrenia ये बहुत ही young लोगों से में पाई जाती है, 16 से 20 ये उमर में schizophrenia नाम की बीमारी होना का जो probability है, हो जाता है, male और female ऐसा कोई statistics नहीं है, वो male में भी हो सकता है, या female में भी हो सकता है, schizophrenia ये बीमारी होती किम, सबसे important है genetics, ऐसा ऐसे कोई genes है, जिसके वज़े से अगर parents को ये बीमारी होती है, तो बच्चों में भी schizophrenia होने की chances है, वो बहुत बढ़ जाता है, इसका मतलब schizophrenia ये genetic बीमारी है, second है infection, बहुत सारे ऐसे viral organisms है, जिसके होने के current, schizophrenia की जो बीमारी है, वो हो सकती है, तिस्वर current है, chemical hypothesis, dopamine, dopamine, serotonin, acetylcholine, ऐसे बहुत सारे chemicals है, जिसके कम या जादा होने के वज़े से schizophrenia की जो बीमारी है, वो होने की संभावना जादा है, alcohol, nicotin, मतलब शराब या तंबा को ऐसे जो वैसन है, उसके कारण वज़ भी schizophrenia की बीमारी हो सकती है, ऐसा देखा गया है कि जिनकी families प्वस्ता ह होती है, मतलब जहां बहुत ज़्यादा जगडा चालू है, बहुत मारपीट है, बच्चों पे घुसा किया जा रहा है, भाई बहन में जगडा हो रहा है, कोई किसी की सुन नहीं रहा है, बहुत crowded families है, punishment डिये जा रहे है, उसमें schizophrenia होने की संभावना बढ़ती है, इसलिए हम हमेशा ऐसा कहा गया है, कि जब बच्चों पे हम संस्कार करते हैं, तब यह धान में धिया जाए, कि बच्चों पे जादा गुसा ना करें, बच्चों पे जादा मार पीट ना करें, बच्चों को punishment न दें, बच्चों का criticism न करें, ऐसा करने से schizophrenia की probability बढ़ जाते है, schizophrenia की प्र इसमें patient को अपने आजो बाजो वालों के लोगों पे, especially बीवी पे या husband पे शक होने लगता है, अभी हाली दो ही दिनों पहले मैंने एक patient देखी दी, देखा था, जिसको अपने wife पे शक था, उसको शक था कि wife के, उसके wife के बहुत सारे multiple affairs है, physical relationships है, और वो हर जगर जाके check र था तो उसको लगता था कि मेरी बीवी उठके भाग जाएगी, खुद को और बीवी के हाथ को chain में बांग के रखता था, अंदर से घड़ को lock करके रखता था, और हमेशा शक करता था, तो इसको बोलते है, paranoid behavior, paranoid schizoprene, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे patients है, जिनको लगता है क कि लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं, मेरे बारे में लोग messages भेज रहे हैं, लोग मुझे गालिया दे रहे हैं, मुझे police मारेगी, मुझे पकड़ के लेकी जाएगी, या मेरा murder कर देगी, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको कोई न कोई शक या वहम तयार होता है, उसको ब Disorganized Schizophrenia, यह हमें जब रस्ते पे हम चलते हैं, बहुत सारे ऐसे लोग दिखते हैं, जो फटे-फटे कपड़े, बाल बरावर नहीं, डाड़ी बड़ी भी ही, जो मनी मन में बड़ बड़ा रहे हैं, तो इसका परफेक्ट एग्जामपल है Disorganized Schizophrenia, Disorganized Schizophrenia, हम कहन बाशा में Lunacy या Idiocy ऐसा बोलते हैं, या Morons बोलते हैं, बहुत सारे Disorganized Schizophrenia, हम Mental Hospital में देखते हैं, Disorganized Schizophrenia को चीज़े समझ नहीं आती, कैसा रहना है, कैसा बेहेव करना है, नहाना है, खाना खाना है या बराबर या नहीं, यह उनको समझ में नहीं आता, वो अपने हिसाब से अपने दुनिया में ही रहते हैं, जो खुद को लगा वो करते रहते हैं, खुद से बड़बड आते रहते हैं, पागल ले से घूंते रहते हैं, कुछ भी दिखा दो खाते रहते हैं, Majority Disorganized Schizophrenia को अगर Social Support मिलता है, तो यह Patients definitely अच्छे हो सकते हैं, लेकिन Unfortunately, जो हमारे समाज की जो तैयारी हुई है, उसमें Disorganized Schizophrenia को हमारे समाज में कोई जगह नहीं है, जैसे ही पेशेंट को मालूम पढ़ता है, यह Patients पागल है, तो लोग से धक्के मार कर घूंके बाहर निकल देते हैं, और उसे कोई Social Support मिलता नहीं है, Third Important Schizophrenia है, Catatonic Schizophrenia, Catatonic Schizophrenia डाइग्नोस नहीं हो पाता है, बहुत सारे ऐसे Physicians है, वो Catatonic Schizophrenia को Medical Condition समझ के भरती करते हैं, अलगर अग परकार की दवाई हैते हैं, लेकिन फिर बात में उनको यह ध्याद में आता है, कि यह हमारे बस में नहीं है, और बात में वो Psychiatrist को Refer करते है, Catatonic Schizophrenia में पेशन्ट एक जट खड़े रहता है, पूरा Rigid हो जाता है, Immobile हो जाता है, अलग अलग पोजिशन्स बनाता है, Posture Maintain करता है, अगर सोया है तो सोया है रहेगा, अगर खड़ा है तो खड़ा है रहेगा, घंटों सोया रहता है, Flexibility खतम हो जाती है, Rigidity आ जाती है, ऐसे पेशन्स को urgently admit करना ज़रूरी है, लोरा जेपां यह drug of choice है, जब पेशन्स को हम admit करते हैं और Electroconversive Therapy मतलब ECT देते हैं तो पेशन्स में रिमार्क एबाद रिजल्ट्स हमको दिखाई परते हैं, हाली में 5-6 जिन पहले हमने 20-year-old female को हमने admit किया था, जिसको हमने Cat Catatonic Schizophrenia Diagnose किया था, यह patient को admit करने के बाद, ECT देने के बाद और लोरा जेपां देने के बाद, patient 10 जिनों में अच्छी हो गई, इतने miraculous results Catatonic Schizophrenia में देखी जा सकते हैं, अगला Schizophrenia है, Simple Schizophrenia, ऐसे बहुत सारे patients हैं, जो बराबर बात करते हैं socially, उटते बैठते हैं, खाना खा जाते हैं, सोते हैं, गाली गलोस नहीं करते हैं, लेकिन उनमें एक ही problem है, वो कोई function नहीं करते हैं, वो काम धंदे पर जाते नहीं, जब हम काम की बारें बात करते हैं, बुस्सा करते हैं, मारा मारी करते हैं, लेकिन यदि उनको को कोई तकलिस न दे, तो patient एक्दम खुश अपने अपमें घुमते रहता है घरबर बाइटे रहे गार बाहर में जाए मगा नहीं काम धंता करे नहींै बहूत सारे लोगों को यह मालूम नहीं है एक्चुली बीमारी है बहुत सारे पेशंश अब भीड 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 भीयोगा है along woman on his अगला स्किजोफरेनिया है अर्ली स्किजोफरेनिया बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स है जिनको ये बीमारी बहुत ही कम एज में हो रही है आठ नौ दस साल की उम्रह में भी ये अर्ली स्किजोफरेनिया की बीमारी हो रही है ऐसे बहुत सारे फिमेंस है जिनको 50-60-65 साल के बा ये बीमारी आजकल हो रही है बहुत सारे पेशेंट्स हमारे पास आते हैं सत्तर के लगबख उम्रह होती है जिनको यही सिंटम्स हमको देखने मिलते हैं और इनको ट्रीटमेंट करने के बाद पेशेंट अच्छा हो सकता है अगला स्कीजोफरेनिया है पोस्पार्टम स्कीजोफरेनिया ये अगेन बहुत ही इंपोर्टन बहुत ही वाइटल स्कीजोफरेनिया है पोस्पार्टम स्कीजोफरेनिया मतलब प्रेगननसी और डिलिवरी होने के बाद होने वाला स्कीजोफरेनिया जिसको बोलते है postpartum schizoprenia delivery होने के बाद body में ऐसे कुछ chemical changes होते है ऐसे कुछ instability आ जाती है जिसके current patient को psychotic attack आते हैं जब ये patients हमारे पास आते हैं जब हम इनको दवाई देते हैं और electroconversion therapy मतलब ICD देते हैं जो treatment of choice है postpartum psychosis में तो patient बहुत ही अच्छी से miraculously recover होता है जो last schizoprenia है वो है post schizoprenia depression बहुत सारे ऐसे patients हैं जो schizoprenia से गुजर चुके हैं लेकिन अब उन्हें depression आया है मतलब उदास लग रहा है काम धन्ने में मन नहीं लग रहा, sexual interest नहीं है ऐसे चीजों में, ऐसे patients में anti-psychotist के साथ में anti-depression देना भी बहुत ज़रूर ही है जब हम ये patients को treatment देते हैं तो patients की improvement definitely होती है ये रहा schizoprenia के बारे में मैं अगले वीडियो में आपको symptoms of schizoprenia के बारे में बता हूँ तब तब ये वीडियो देखिए ये वीडियो को like करिए ये वीडियो को share करिए subscribe करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो मैं जल्द ही अगला वीडियो लेके आओंगा Thank you